मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, साल 2022 में आश्विन पूर्णिमा व्रत कब है और पूर्णिमा तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी और आश्विन पूर्णिमा के दिन स्नान दान का क्या महत्व है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन आश्विन पूर्णिमा की तिथि जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहते हैं। यह पूर्णिमा रास पूर्णिमा के नाम से भी जानी जाती है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार पूरे वर्ष में केवल इसी दिन चंद्रमा 16 कलाओं का होता है और इससे निकलने वाली किरणें अमृत के समान मानी जाती हैं। उत्तर और मध्य भारत में शरद पूर्णिमा की रात्रि को दूध की खीर बनाकर चंद्रमा की रोशनी में रखी जाती है। मान्यता है कि चंद्रमा की किरणें खीर में पड़ने से यह कई गुना गुणकारी और लाभकारी हो जाती है। इसे कोजागर व्रत माना गया है, साथ ही इसको कौमुदी व्रत भी कहते हैं। आश्विन पूर्णिमा से ही स्नान और व्रत प्रारंभ हो जाते हैं। माताएं अपनी संतान की मंगल कामना के लिए देवी देवताओं का पूजन करती हैं। आपको बता दें कि साल 2022 में आश्विन पूर्णिमा 9 अक्टूबर 2022 दिन रविवार के दिन मनाई जाएगी और पूर्णिमा तिथि आरंभ होगी 9 अक्टूबर 2022 को तीन बजकर चौवालीस मिनट से और पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी 10 अक्टूबर 2022 को दो बजकर छब्बीस मिनट पर।